हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम यहां पर बात करने वाले हैं कि अगर आपने अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लिया है स्वयं के किसी भी एग्जाम के लिए, ठीक है, तो आपकी सारी उसके लिए प्रिपरेशन हो चुकी है, तो आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स साथ में लेकर जाना है जब आपको जाना है अपने एग्जाम को देने के लिए एग्जाम सेंटर पर, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं पूरी डिटेल में बताऊंगा, आपको नोटिफिकेशन से सारा दिखाऊंगा, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, एक एक चीज़ बड़ी ध्यान से देखिएगा, क्योंकि अगर आप वहां पर चले गए और कोई चीज़ आपने मिस कर दी तो आपको एग्जाम देने में प्रॉब्लम आ सकती है। तो आइए अभी ज़्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और वहां से आपको लाइव प्रूफ के साथ बताता हूं कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। तो दोस्तों देखिए, अभी हम यहाँ पर मेरे कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुँच चुके हैं। तो यहाँ पर आपको लिंक पर जाना है swayam.nta.ac.in। तो देखिए यहाँ पर पहले से ही है, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अगर आप ऐसे खोलना चाहते हैं तो ऐसे ओपन कर सकते हैं, अदरवाइज इसका यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल रहा होगा, डायरेक्टली वहाँ से जाकर आप रीड कर सकते हैं। तो उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर ऑप्शन है यूजरफुल लिंक्स। तो इसमें मैंने बताया हुआ है, पहले भी दो वीडियोस बनाई थी कि एडमिट कार्ड को कैसे डाउनलोड करना है, ठीक है। और अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है। हम यहाँ पर चले जाते हैं इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे हम जाते हैं तो आपके सामने PDF open हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैं आपको बताता हूँ कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स साथ में लेकर जाने हैं अपने एग्जाम सेंटर पर। तो आइए उसके बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर 12th number में लिखा हुआ है कि इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन फॉर कैंडिडेट्स, ठीक है। तो उसके बाद सबसे पहले तो read the instruction to on the admit card carefully and follow them strictly. तो ये सारी चीज़ें आपको एडमिट कार्ड में भी वहाँ पर मिल जाएंगी जब आपने डाउनलोड किया होगा। लेकिन हम यहाँ से बात करते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स यहाँ से लेकर जाना है। सबसे पहले आपको print copy of admit card जो आपने डाउनलोड किया है NTA website से, ठीक है। तो ये तो आपको पता होगा, आपको उसकी प्रिंट कॉपी लेकर जानी है। और उसके बाद आपको साथ में लेकर जानी है एक पासपोर्ट साइज अपनी फोटोग्राफ। तो वो किस चीज़ के लिए होगी, जो आपकी अटेंडेंस शीट बनेगी। जैसे कॉलेज में होता था ना कि एक फोटो लगी होती थी और उसके बाद वहीं पर साइन होते रहते थे जितना भी आपका एग्जाम्स होंगे, ठीक है। और इस तरीके से आपको एक अपनी पासपोर्ट साइज फोटो लेकर जानी है, ठीक है। और उसके बाद any one of the authorised government photo IDs, तो मतलब आप यहाँ पर अपनी कोई भी वैलिड गवर्नमेंट आईडी लेकर जा सकते हैं, जैसे कि PAN card, driving licence, voter ID, passport, Aadhaar card, जो विद फोटोग्राफ हो, ठीक है। तो आप यहाँ पर वो चीजें लेकर जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद PWD certificate issue by the competent authority if claiming the relaxation under PWD category. तो I think इसके बारे में बात करने की जरूरत नहीं है, तो अगर आप इसमें थोड़ा देखना चाहते हैं डिटेल में तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आता है candidate shall report at examination centre 2 hours before the commencement of the examination to complete the registration formalities etcetera, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर आपका अगर एग्जाम मान लीजिए 1 बजे है तो आपको वहां पर 11 बजे ही पहुंच जाना है, ठीक है। आपको 2 आवर्स पहले पहुंचना है ताकि आपको जब रूम ढूंढना पड़े वो आप ढूंढ लो, और उसके बाद आप वहां पर जो और फॉर्मेलिटीज होती हैं, साइन वगैरह करने होते हैं, वो चीज़ें करने के लिए आपके पास टाइम हो, ठीक है। तो आपको 2 आवर्स पहले जाना है, वो यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दी हुई है। और उसके बाद registration desk will close 30 minutes prior to the examination. तो वो कह रहे हैं कि अगर आप रूम में नहीं गए 30 मिनट्स पहले तक, मतलब कि 1 बजे आपका एग्जाम है तो आपको 12:30 तक अपने रूम में चले जाना है जहां पर आपका एग्जाम होगा, ठीक है।
तो उसके बाद लिखा हुआ है candidate should take their seat immediately after opening of the examination hall on their allotted seat. तो ये वही चीज़ है कि जैसे वहाँ पर आपकी सीट्स जो अलॉटेड होंगी वो ओपन होता है आपका एग्जामिनेशन हॉल, तो आपको फटाफट से जाकर वहाँ पर अपनी सीट पर बैठ जाना है, ठीक है। तो अगर कोई डिले होगा तो उन्होंने बताया हुआ है कि कैंडिडेट खुद ही उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो और सारी चीज़ें जो यहाँ पर बताई हुई हैं मैं आपको सिंपली बता देता हूँ कि आपको कोई भी ऐसी डिजिटल चीज़ नहीं लेके जाना है, जैसे कि आपका मोबाइल फ़ोन या फिर स्मार्ट वॉच होगी, कोई भी ऐसी चीज़ जो डिजिटल मोड में आपके पास हो वो आपको बाहर किसी को पकड़ा देनी है, जो आपका कोई फ्रेंड आपके साथ गया होगा, या फिर आपने लेकर ही नहीं जानी है, ठीक है। ये चीज़ होगी। और उसके बाद और जो देखने वाली चीज़ें हैं वो तो सिंपल है, जो हम पहले भी एग्जाम्स में करते ही थे। तो जो चीज़ें आपको साथ लेकर जानी है वो मैंने आपको पहले बता दिया है। बहुत ज़रूरी जो चीज़ें हैं, सबसे पहले मैंने बताया था एडमिट कार्ड की कॉपी होगी, ठीक है। उसके बाद आपको एक अपनी पासपोर्ट साइज फोटो लेकर जानी है और उसके बाद आपको अपना एक गवर्नमेंट आईडी प्रूफ लेकर जाना है जिसमें आपकी फोटोग्राफ लगी हुई हो, ठीक है। तो बाकी ये सारी इंस्ट्रक्शन थी जो मैंने आपको बता दी है। अगर आप यहाँ से रीड करना चाहते हैं यहाँ से कर लीजिए, अदरवाइज वीडियो को रिवाइंड करके देख लेना तो आपको पूरी डिटेल में सब कुछ पता चल जाएगा, मैंने पूरा बता दिया है, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह की वैल्यूएबल और भी वीडियोस हमारे चैनल पर मिलती रहेंगी और आने वाले टाइम में मैं बहुत सारे कोर्सेज भी बताने वाला हूं स्वयं वेबसाइट से और भी कई वेबसाइट से जो आपको फ्री में मिलेंगे और आप अच्छी लर्निंग कर सकते हैं। तो उन सभी चीज़ों को भी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को हिट कर लो ताकि आने वाले समय में भी आपके पास सभी वीडियोस पहुंच सकें। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे ऐसी और कई नई और वैल्यूएबल वीडियोस के साथ। तो तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।